जी। अ, ये फूफा जी हैं, बुआ हैं और ये मेरे पिताजी हैं, ये मेरा भाई है और बाबा हैं।
अच्छा, आप लोग यादव परिवार से हैं। यादव परिवार के लिए कहा जाता है कि हमेशा से अखिलेश यादव के लिए वोट करते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो आप लोग भी यादव परिवार से हैं। अब मोहन जी बीजेपी से हैं, तो क्या रिएक्शन होगा?
हो गए हैं लेकिन ये तो भौजाइयों का फ़र्ज़ है, ननदों का थोड़ी ना है।
हाँ। अच्छा।
और क्या है।
अरे ननद इतना बड़ा दे दिए भाई, उन्होंने सीएम बना दिया है। हम लोग को इतनी खुशी है, यहाँ के दामाद हैं वो, लड़की हैं यहाँ की, और वो आज सीएम बन गए हैं। पूरे सुल्तानपुर को, पूरे मोहल्ले को उन पे गर्व है।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. mohan yadav मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। ऐसे में हम उनके उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले में ससुराल में पहुंचे हैं। mohan yadav का ससुराल से जो है गहरा नाता है, यहाँ पर आते जाते हैं। अब देख सकते हैं ससुराल के लोग हैं। हम खास बातचीत करेंगे, कुछ तस्वीर दिखाएंगे, वो तस्वीर दिखाइएगा जरा। अ, परिवार से किस तरह से मिलने आते हैं। अभी हाल ही में आए थे और पता चलता है कि मुख्यमंत्री बना दिए गए हैं और परिवार के लोगों में खुशी है। इस तस्वीर के पीछे की थोड़ी सी कहानी बताइए। इसमें आपकी मम्मी हैं और ये आप हैं।
जी। अ, ये फूफा जी हैं, बुआ हैं और ये मेरे पिताजी हैं, ये मेरा भाई है और बाबा हैं। तो ये अभी पिछले साल आए थे फूफा जी, तब की तस्वीर है ये।
कब कब आते हैं और सबसे पहला रिएक्शन क्या होता है जब आप लोग सुनते हैं मोहन जी मुख्यमंत्री बना दिए गए हैं एक राज्य के?
थोड़ा शॉकिंग था पर बहुत खुशी हुई, क्योंकि मतलब ऐसा कुछ भी कहीं उनका नाम नहीं था कि उनको सीएम बनाया जाएगा। अचानक से ही पता चला और न्यूज़ में ही था और पहले काफ़ी सारे नाम फ्लैश हो रहे थे, बट अचानक से ही बोला गया कि mohan yadav को चुना जाता है सीएम पद के लिए, तो बहुत ही खुशी हुई, फिर बहुत ही अच्छा लगा।
परिवार के लोगों से बात हुई?
हाँ, बुआ से बात हुई, फूफा जी से तो नहीं हो पाई, अभी नहीं हुई है, पर हाँ वो बहुत ही व्यस्त हैं।
व्यस्त होंगे।
बुआ से बात हुई, सब बहुत खुश हैं, वहाँ पे भी यही माहौल है, सब सब बधाई दे रहे हैं, सब मिलने आ रहे हैं, सब बहुत खुश हैं।
कोई किस्सा बताइए, जब आए हो तो कोई बातचीत हुई हो आप लोग से, परिवार से?
ऐसा कुछ खास तो नहीं, क्योंकि हमेशा से वो राजनीति से जुड़े रहे हैं, जिसकी वजह से उनको समय बहुत कम मिलता है आने का। पर हाँ, जब भी आते हैं तो बहुत मिलनसार हैं, आते हैं, अच्छी बातचीत होती है, रुकते हैं साथ में, खाना पीना सब चीज़ें। और अगर कोई हम लोग जैसे अभी तो पढ़ाई कर रहे हैं हम, तो पढ़ाई के लिए भी मोटिवेट करते हैं और हर चीज़ के लिए गाइड करते हैं, आगे क्या करना है क्या नहीं करना है, तो काफ़ी अच्छा रहता है।
mohan yadav जैसे ही मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं, ये ससुराल है और ससुराल में खुशी की लहर दौड़ पड़ती है, तो आसपास पड़ोस के लोगों का क्या रिएक्शन है? मिठाई उठाई खूब बांटी जा रही होगी।
हाँ हाँ बिल्कुल, सब मिलने आए, सबने बहुत बधाई दी, सब मिठाई, फिर पटाखे वगैरह सबने जलाए, सब मज़े किए, खूब मज़े कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं सब।
क्या बात है, देख सकते हैं परिवार के लोग हैं। आपके कौन हैं मोहन जी?
हमारे वो नंदोई हैं।
तो मुला आते हैं तो मुलाकात होती है।
हाँ, मुलाकात होती है, बातें भी होती हैं।
कितना, कितनी खुशी है आप लोग को?
बहुत बहुत ज़्यादा खुशी है कि जब सुने जब उनका सीएम सीएम का पद मिल गया है तो बिल्कुल पहले तो कुछ समझ में नहीं आया क्या करें, इसलिए इतनी खुशी थी।
हाँ,
फिर बाद में फिर सब धीरे धीरे थोड़ा नॉर्मल हुआ।
फोन वोन आता है कभी?
फ़ोन आता है, फ़ोन आता है, बात भी होती है, सीमा से बात हुई है अभी। और उनका तभी तो व्यस्त आ रहा है, उनसे तो इसमें नहीं बात हो पाएगी।
तो क्या जब विधायक दल की बैठक हो रही थी या इससे पहले कभी घर में चर्चा हुई हो कि मुझे में मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, क्योंकि मामा को गद्दी से उतार करके मोहन जी को मुख्यमंत्री बनाया गया है, एक सबके लिए एक बड़ी शॉकिंग न्यूज है।
कोई बात नहीं हुई थी कि मतलब उनको बनाया जाएगा या फूफा जी को भी, मतलब घर पे भी ऐसी कोई चर्चा नहीं थी, पर अचानक ही हुआ है सब चीज़ें, क्योंकि सबको ही पता है कि जो भी लिस्ट में नाम आया था उसमें फूफा जी का नाम नहीं था, तो वो सबके लिए शॉकिंग ही है। और अगर उन्हें चुना गया है तो किसी अच्छे काम के लिए चुना गया होगा, उनको उस उन, उस काबिल समझा गया होगा, इसीलिए उनका नाम आया है, तो अच्छा ही है।
अच्छा, आप लोग यादव परिवार से हैं। यादव परिवार के लिए कहा जाता है कि हमेशा से अखिलेश यादव के लिए वोट करते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो आप लोग भी यादव परिवार से हैं, अब मोहन जी बीजेपी से हैं, तो क्या रिएक्शन होगा?
ऐसा कुछ भी नहीं है बीजेपी और सपा वाला। हम लोग पहले से ही आरएसएस से जुड़े हुए हैं, तो आरएसएस का परिवार है, इसकी वजह से भाजपा से जुड़े हुए हैं और बस इसीलिए, और कुछ ऐसा नहीं है जातवाद वाला।
मतलब कि यादव जो है कहीं ना कहीं अखिलेश यादव की तरफ ना रुझान करके बीजेपी की तरफ रुझान करेंगे, ये, ये गणित कहीं समझ में आ रही है?
मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगता है, वो उनकी काबिलियत के ऊपर ही कहीं उनको वहाँ वहाँ तक पहुँचाया गया है। और अगर कोई यादव है भी तो अगर उसको लगता है कि सपा वाले अच्छा काम कर रहे हैं तो वो उन्हें ही वोट देगा, और उन्हें अगर लगेगा कि हाँ बीजेपी वाले कर रहे हैं तो वो देंगे ही बीजेपी को वोट। तो मुझे तो कहीं से ये नहीं लगता है ऐसा कुछ।
कि तो देख सकते हैं एक तरह से मोहल्ले के लोग भी हैं, रिएक्शन जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
हमारा किरण शर्मा।
किरण जी, आपके मोहल्ले में एक तरह से न्यूज आती है, मोहन जी मुख्यमंत्री बना दिए गए हैं एक राज्य के, कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा, बहुत बहुत बधाई दिए हम लोग। जीजा जी बहुत अच्छे हैं, दीदी जीजा दोनों अच्छे हैं।
जीजा जी से मिली हैं कभी?
नहीं मिले हैं।
हाँ, क्या बातचीत हुई है?
पिछले अरे यही हाल चाल।
थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइएगा कि उनका क्या नेचर है, क्या बिहेवियर है।
ने, नेचर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है नेचर।
हाँ, आपके जीजा हैं तो मजाक भी करते होंगे।
हाँ बहुत अच्छे हैं नेचर। दीदी नहीं मज़ाक उजाक नहीं किए थे, मज़ाक नहीं करते हैं।
हाँ, अच्छा,
हाँ जीजा दीदी दोनों अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं।
हाँ, मजाक वजाक नहीं करते।
नहीं मज़ाक तो नहीं किए हैं, मज़ाक नहीं किए हैं तो क्यों बताएँ कि मज़ाक किए हैं? कैसे कहें कैसे कहें मज़ाक करे हैं भाई।
<laughs> अच्छा, पॉलिटिकल लोग सीरियस होते हैं शायद इसीलिए। हाँ? क्या घर में वैसे ही जैसे पॉलिटिकल नेचर है तो घर में भी ऐसे ही है, परिवार के लोगों के साथ ऐसे ही?
नहीं बहुत अच्छे हैं भाई, और क्या बताएँ।
आप लोग को क्या लगता है कि किस तरह का नेचर, मतलब जैसे पॉलिटिकल नेचर है तो सीरियस होता है, तो बाहर तो सीरियस होना है, तो क्या घर में आप लोगों के साथ भी कुछ ऐसा ही है?
नहीं, हमें तो कभी ऐसा नहीं लगा। घर में जैसे नॉर्मली सब रहते हैं वैसा ही नेचर है उनका, हँसी मज़ाक भी चलता रहता है। बट थोड़ा ऐसा है कि अब पॉलिटिक्स में है तो कम ही घर आते हैं, पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि घर में भी वही सब चीज़ें, घर में एकदम नॉर्मल जैसे हर कोई है तो वैसा ही व्यवहार है उनका।
एक फैमिली मेंबर की तरह, ऐसा नहीं है कि घर में भी पॉलिटिक्स करने लगे।
हाँ, बिल्कुल। नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसा
पॉलिटिक्स अलग है, घर घर का माहौल अलग है।
घर का माहौल बिल्कुल अलग है।
क्या बात है। अच्छा, अ, शादी कब हुई थी? जैसे आपसे पहले हुई कि बाद में?
हाँ, उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी शादी उनकी।
उन्नीस सौ तिरानवे में।
हाँ।
तब तो इस तरह का करियर नहीं रहा होगा जब शादी हुई।
नहीं तब ऐसा कुछ था नहीं, लेकिन फिर भी वो उसमें मतलब थे राजनीति में।
राजनीति में तब भी जुड़े थे।
हाँ, राजनीति से जुड़े हुए थे।
हाँ,
तो
तो ऐसे कैबिनेट मिनिस्टर भी बने, तो ऐ- ऐसी खबरें आती रहती हैं।
हाँ, फिर उसके बाद शिक्षा मंत्री बने, उसके बाद तब फिर ये हो गया।
अब तो एकदम परिवार खुश है, हाँ?
हाँ, बहुत खुश है। परिवार ही नहीं, सब पूरा आसपास मोहल्ला जो भी सुन रहे हैं सब सबको बहुत खुशी हो रही है।
तो कब बुलाना चाहेंगी कि मोहन जी यहाँ पे आए?
अब देखिए जब उनके पास टाइम होगा बताएँगे, उन कहा जाएगा, जब आएँगे तब फिर बुलाएँगे।
फोन पर बात हुई है?
नहीं, फ़ोन पे बात सीमा से हुई है, अभी नंदोई से नहीं हुई है।
हाँ, ननद से हो गई है बात।
हाँ, ननद से हो गई है।
ननद से का बात भाई बा की के- कुछ नेग भेजिन कि नाई भौजाई की?
बधाई दिए हैं बस।
हाँ,
हाँ।
भौजाई देंगी, भौजाई देंगी, ननद थोड़ी ना देंगी।
अरे कुछ हाँ
अब भले ही वो सीएम हो गए हैं, लेकिन ये तो भौजाइयों का फ़र्ज़ है, ननदों का थोड़ी ना है।
हाँ,
<laughs> और क्या है।
अच्छा,
अरे ननद इतना बड़ा दे दिए भाई, उन्होंने सीएम बना दिया है। हम लोग को इतनी खुशी है, यहाँ के दामाद हैं वो, लड़की हैं यहाँ की, और वो आज सीएम बन गए हैं। पूरे सुल्तानपुर को, पूरे मोहल्ले को उन पे गर्व है। उनकी वजह से हम लोग को इतना खुश रहने का समय मिला है, अवसर आया है, तो सब खुशियाँ मना रहे हैं। ये सब नेक ही तो है ये सब, और क्या चाहिए।
क्या बात है, क्या बात है।
और क्या, इससे बड़ी खुशियाँ सबसे बड़ा नेक होता है और उनकी वजह से सबको खुशी का कारण मिला है।
खुशी सबसे बड़ी नेक है।
तो हम सब इतने खुश हैं, सब लोग खुश हैं, पूरे मोहल्ले वाले, पूरे सुल्तानपुर वाले इस वक्त बहुत खुश हैं। तो ये इससे बड़ा नेक और क्या होगा किसी के लिए।
ये कहें कि आपके दामाद लगेंगे?
अब यहाँ ये ससुराल, यहाँ नंदोई हैं
नहीं भाई नहीं नंदोई लगेंगे। अब हम लोग के तो
हाँ
तो अब
नंदोई ही लगेंगे।
हाँ
और क्या, अब ये इनकी सस।
हाँ बेटी हैं और हम लोग तो भौजाई के रूप में हैं और हम लोग के नंदोई लगते हैं, ननद हैं हम लोगों की।
हम्म।
हाँ बस।
तो मुलाकात हुई है आप लोगों से?
हाँ हाँ मुलाकात हुई है।
क्या कभी बातचीत हुई हो कुछ लम्हा?
बातचीत अब जैसे बातचीत में क्या मतलब आती हैं, जैसे घर में सब लोग रहते हैं, जैसे ननद भौजाई लोग रहती हैं, <laughs> इसी तरह रहती थी अपना और बहुत अच्छा नेचर है। दोनों लोगों का बहुत अच्छा नेचर है। हम लोग से तो ईश्वर से यही प्रार्थना है, ये इतनी शुभकामनाएँ हैं कि जैसे मुख्यमंत्री योगी जी जो है आगे गए हैं और इतना विकास किया है, ऐसे उसी राह पर ये भी चलकर जो है हम लोग को ऐसे दिखाएँ, ज़्यादा खुशी मिलेगी, ज़्यादा प्रसन्नता होगी।